सो, बच्चों आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं Heliodorus का Besnagar स्तंभलेख। और इस अभिलेख की सबसे अच्छी बात ये है कि ये अभिलेख Heliodorus नाम के एक आदमी के डोनेशन से बनवाया गया था। एक ऐसे खंभे के ऊपर इसको उत्कीर्ण करवाया गया जो खंभा एक विष्णु मंदिर कंपाउंड का हिस्सा था। तो इस स्तंभ लेख को लिखवा, विष्णु मंदिर कह लें या वैष्णव संप्रदाय से जुड़ा हुआ मंदिर था, वृष्णि वीरों का या जो वीर पूजा होती थी वासुदेव संप्रदाय के तहत, उससे रिलेटेड ये कोई मंदिर था। इस अभिलेख पर अगर विशेष रूप से बात करें, अभिलेख का अपना बहुत महत्व है, साथ में इसके प्राप्ति के स्थल का ये जिस प्रकार प्राप्त हुआ है, जहाँ से प्राप्त हुआ है, जिस कंपाउंड का हिस्सा था, हर दृष्टि से ये अभिलेख कई मामलों में पहला है। आ, हम सब जानते हैं कि मंदिर निर्माण परंपरा भारत में काफ़ी पहले से रही होगी। वैदिक कालीन जब यज्ञ समाप्त हुए या यज्ञों का प्रचलन कम पड़ने लगा, उसके बाद से मूर्तियाँ शायद लकड़ी में बनाई जाती होंगी, खुले आकाश के नीचे किसी लकड़ी के छत्र से ढक करके उनकी पूजा की जाती होगी, कुछ सिंबल्स होंगे जिनकी पूजा की जाती होगी, लेकिन किसी ठोस मंदिर का, पत्थर निर्मित मंदिर का साक्ष्य हमें नहीं मिलता। जो अर्लीस्ट एग्जाम्पल प्राप्त होता है मंदिर का, वो नागरी चित्तौड़ राजस्थान से मिलता है। उसके पहले के कोई मंदिर रहे होंगे भी तो उनका आर्कियोलॉजिकल एविडेंस नहीं मिलता। जो नागरी वाला मंदिर है उसका साक्ष्य हमें प्राप्त होता है लगभग सेकेंड और थर्ड सेंचुरी बीसी से, बट उसके बाद जो एग्जाम्पल हमें मिल रहा है Heliodorus के इस अभिलेख के थ्रू, वो कहीं ना कहीं इस बात को पुष्ट कर रहा है कि लगभग चौथी शताब्दी ईसा पूर्व के एक मंदिर के बहुत करीब हैं हम लोग। जो Besnagar अभिलेख है, Besnagar से प्राप्त ये अभिलेख किसी वैष्णव संप्रदाय के लगभग चौथी शताब्दी ईसा पूर्व के मंदिर का उदाहरण प्रस्तुत करता है। एक बहुत बड़ी परंपरा का पहला ऐसा एविडेंस हमें मिल रहा है यहाँ से, जो वैष्णव पूजकों ने शुरू की थी। हम सब जानते हैं कि विष्णु और उनका संप्रदाय वैष्णव संप्रदाय कहलाता है, लेकिन विष्णु अपने आप में कोई एक सिंगल देवता के रूप में डेवलप नहीं है। उनके पहले एक लंबी परंपरा है और जब हम वैष्णव शब्द का इस्तेमाल करते हैं तो उस परंपरा में वासुदेव, कृष्ण, नारायण और विष्णु, इन तीन चार फैक्टर्स का समावेश आता है। वासुदेव कृष्ण खुद में अंधक वृष्णि वीरों के सदस्य के रूप में पूजे जाते हैं वासुदेव, और कृष्ण यादवों के नेता हैं जो अंधक वृष्णि वीरों में शामिल होकर के वासुदेव कृष्ण के रूप में महाभारत काल में इमर्ज करते हैं, सामने आते हैं। तो सबसे पहले हम लोग अभिलेख के ऊपर बात कर लें। इस अभिलेख के भी उद्वाचन के लिए आपको एग्ज़ाम में पूछा जाएगा, तो इसके लिए भी आपको तैयार रहना है। ये मैंने लिख करके रखा हुआ है। इसमें हर वर्ड दूसरे वर्ड से कलर के माध्यम से डिफ्रेंशिएट किया गया, अलगाया गया है। पहले वाले को पढ़िए, देव देवस, दूसरा है वासुदेवस, उसके बाद गरुड़ ध्वजे, ज यहाँ पहले ध्वजे का द और उसके नीचे व लगाया गया है, संयुक्त किया गया है दो अक्षरों को, और उसके बाद ज पर एक ही मात्रा यहाँ पर देखिए पीछे की तरफ है। यहाँ का ज भी बहुत अलग है, जो आपने अशोक के रुम्मिनदेई में देखा है उससे ये काफ़ी डिफरेंट है। यहाँ पर एक लूप दिखाई दे रहा है। तो गरुड़ ध्वजे और अयम का अ देखिए वो कितनी दूर दूर दोनों ऊपर और नीचे की बाहुएं की गई हैं। अयम य एकदम सिंपल है, उसमें बीच में कहीं कोई झुकाव नहीं है, डंडी से लगा हुआ, वो सीधे एक का एक नीचे कटोरी के उल्टे छाते जैसा दिख रहा है, और बगल में अनुस्वार अयम। फिर कारिते, र, र पर छोटी की मात्रा, र देखिए बिल्कुल एक स्पाइरल रेखा की तरह है, कारिते। उसके बाद नीचे है हेलियो, अब यहाँ हे, ह पर ए की मात्रा, ल पर छोटी की मात्रा के बाद ओ है, यहाँ पर यो नहीं है, हेली यो दो रेण नहीं कहा गया है, हेली ओ दो रेण, द पर ओ की मात्रा देखिए, जैसा हम लिखते हैं अक्षर ओ को, वो पूरी की पूरी यहाँ पर उठा के रख दी गई है छोटी करके। हेलियोदोरेण भागवतेन दियस पुत्रेण, त पर नीचे र दिख रहा है और ए की मात्रा पुत्रेण। फिर तख सिलाकेन, इसमें जो अक्षर अंडरलाइन है वो संयुक्ताक्षर ख है, यानी डबल ख, ख के नीचे ख। तो जब ख बनाते हैं तो आप जानते हैं कि वो ऐसा लगता है कि छोटी सी कोई स्ट्रॉबेरी है, वो लटकी है अपने चुंडी से तो यहाँ पर वो चुंडी की स्ट्रॉबेरी हटा करके खाली उसकी चुंडी रखी गई है। तो डबल ख इस तरह से बनाया जाता है। एग्ज़ाम में आपको कभी कभी डबल ख सेपरेटली बनाने को पूछ देते हैं। तख सिलाकेन, इसको पहले पढ़ लें। तो देव देवस वासुदेवस गरुड़ ध्वजे अयम कारिते हेलियोदोरेण भागवतेन दियस पुत्रेण तक्षशिलाकेन। दो शब्द ऐसे हैं जिनको हमने बॉक्स में हाईलाइट कर दिया है। शुरू करते हैं देव देवस यानी देवों के देव, भा वासुदेवस वसुदेव के पुत्र, वसुदेव के पुत्र जिनको हम <coughs> अदरवाइज कृष्ण के रूप में जानते हैं, पर यहाँ पर हम उन्हें वासुदेव के रूप में ही लेंगे क्योंकि वासुदेव, संकर्षण और उनके साथ कभी प्रद्युम्न और कभी एकानंशा, इन तीनों की पूजा की जाने की जा की जाती रही होगी लगभग पाँचवीं, छठी या चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में। ये अंधक वृष्णियों के देवता थे, ये वीर। <coughs> देवता से ज़्यादा <coughs> सॉरी इन्हें वीर के रूप में समझना उचित होगा। तो देवों के देव वासुदेव का गरुड़ ध्वजे अयम, अयम मतलब यह, गरुड़ ध्वजे यानी गरुड़ ध्वज, तो देवों के देव वासुदेव का यह गरुड़ ध्वज कारिते बनवाया गया। किसके द्वारा? हेलियोदोरेण, हेलियोदोर नाम के भागवतेन, एक भक्त के द्वारा। यहाँ भागवत शब्द का अर्थ है भक्त, भक्त के द्वारा। वह भक्त, उसकी आइडेंटिटी क्या है? दियस पुत्रेण, दिय का पुत्र है। दिय या जिसे हम ग्रीक में दियन कह सकते हैं, तो दियन का पुत्र तक्षशिलाकेन और तक्षशिला का निवासी। यहाँ तक अभिलेख बता रहा है कि देव देवस वासुदेवस गरुड़ ध्वजे अयम कारिते हेलियोदोरेण भागवतेन दियस पुत्रेण तक्षशिलाकेन। देवों के देव वासुदेव का यह गरुड़ ध्वज बनवाया गया भक्त हेलियोदोर के द्वारा, जो दिया का पुत्र और तक्षशिला का निवासी है। उसके आगे योनदूतेन, अभी उसकी आइडेंटिटी चल रही है। पहला शब्द है योनदूतेन यानी यवन दूत।
ये व्यक्ति एक दूत की भूमिका में Besnagar पहुँचा है। आगतेन, क्योंकि यहाँ शब्द अगला है आगतेन, वो यहाँ रहता नहीं है बल्कि दूत के रूप में आया हुआ है। किसके पास से आया है और किसके पास आया है, इन दोनों बातों पर आगे बात की गई है। महाराजस अंतलिखितस, महाराज अंतलिखित यानी महाराज एंटियालकिडस के पास से उपंता सकासम रयो, उपंता यानी महाराज अंतलिखित के पास से, उपंता सकासम पास से रयो राजा। यहाँ इया के ऊपर देखिए ओ की मात्रा दिखाई गई है, तो रयो र और इया के ऊपर ओ की मात्रा। रयो काशी पुत्रस भागभद्रस, आया है वो कहाँ से? महाराज अंतलिखित के पास से राजा काशी पुत्र भागभद्र के पास। तो यह यवन दूत है जो आया है महाराज अंतलिखित के पास से राजा काशीपुत्र भागभद्र के पास। इसके आगे अभिलेख कहता है, जो इसकी लास्ट लाइन्स है, त्रातारस, यहाँ त्रातारस शब्द काशीपुत्र राजा भागभद्र के लिए इस्तेमाल किया गया है और उन्हें उपाधि दी गई है त्रातारस। त्रातारस काशीपुत्र भागभद्रस के पास ये पहुँचा है। कब पहुँचा है? वसेन चतुर्दशेन राजेन वधमानस, भागभद्र के चौदहवें राज्य, वर्धमान राज्य के चौदहवें वर्ष में, यानी काशीपुत्र भागभद्र के वृद्धिमान बढ़ते हुए समृद्धिशाली चौदहवें राज राजवर्ष में ये जो Heliodorus है वो Besnagar पहुँचा है और उसने यहाँ पर डोनेट किया है। डोनेट किया है क्या? एक स्तंभ, और उस स्तंभ पर लिखवाया है एक लेख। लेख ऐसा दिखता है जो प्रिंट उसका जो लिया गया है। नीचे वाला जो अभिलेख आप देख रहे हैं जो थोड़े से सेपरेशन के बाद है, उस पर भी बात करेंगे। आ, उसमें अगर आप थोड़ा उसको ध्यान से पढ़ेंगे तो वो लिखा है त्रिनि अमुत पदानि सु अनुठितानि नेयन्ति स्वगम दम चाद दम चाग अप्रमाद।
लेकिन वो एक श्लोक है महाभारत से उद्धृत, उसको हम बाद में डिस्कस करते हैं, पहले ये जो मेन कंटेंट है उस पर बात कर लेते हैं। देखिए, इसमें जो बॉक्सेस हैं वो हमारे डिस्कशन का मुद्दा बनेंगे। पहला है वासुदेव, दूसरा है Heliodorus, तीसरा है अंतलिखित, चौथा है भागभद्र, त्रातारस है पांचवा, और चतुर्दशेन को सिर्फ हाईलाइट किया है इसलिए क्योंकि ये इस अभिलेख के डेट को डिसाइड करने में हमारी मदद करने वाला है। यानी इस अभिलेख में कुछ लोगों के नाम हैं। पहला नाम जो ईश्वर का है वासुदेव, दूसरा नाम Heliodorus का है जो भक्ति से प्रेरित होकर के आया है। यहाँ एक नाम और जोड़ सकते हैं जो इसी Heliodorus के नीचे लिखा हुआ है, दियस, यानी वो दिया का पुत्र है। अभिलेख की दृष्टि से, अभिलेख की ऐतिहासिकता की दृष्टि से उसका महत्व नहीं है, उतना नहीं है। और उसके बाद हम यहाँ दो राजाओं की चर्चा देख रहे हैं, पहला अंतलिखित है, दूसरा भागभद्र है। ये देखिए भ को मात्रा लगाई गई है कैसे, आप जानते हैं भ कैसे बनता है, और उसके आगे की जो रेखा है समाना जो सीधी जा रही है उसी को लंबा कर दिया गया है। और देखिए भा ग भ, दोबारा से भ है, उसकी रेखा छोटी है, तो आ की मात्रा इस प्रकार लगाई गई है। ये अभिलेख क्या कह रहा है, आ, वो अगर अब पूरा एक बार पढ़ लें तो उससे पता चलता है कि देवों के देव वासुदेव का यह गरुड़ ध्वज हेलियोडोर नाम के एक ऐसे व्यक्ति ने बनवाया जो दिया एक दिया नाम के ग्रीक व्यक्ति का पुत्र है और जो तक्षशिला का निवासी है, यवन दूत की भूमिका में आया है। महाराज अंतलिखितस, महाराज एंटियालकिडस के पास से राज त्रातारस बचाने वाले राजा काशीपुत्र भागभद्र के वर्धमान राज्य के चौदहवें वर्ष में। ये तो पूरा डिटेल है जिस पर बात करनी। ये अभिलेख बहुत छोटा है, इसमें लिपि की दृष्टि से कहें तो दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व की ब्राह्मी लिपि का, लिपि में इसको लिखवाया गया है। प्राकृत भाषा है जो संस्कृत निष्ठ है, जो संस्कृत से प्रभावित है। और महा महाभारत का एक श्लोक नीचे उद्धृत है जिससे लगता है कि ज़रूर ये तीसरी दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व में महाभारत के वासुदेव कृष्ण संप्रदाय से कहीं न कहीं प्रेरित होगा, या जो श्लोक महाभारत में उद्धृत किया गया है वो प्रचलन में था, लोगों के मन में उसके प्रति भक्ति थी, इसीलिए उसका यहाँ पर उल्लेख मिलता है हमें।
ये अभिलेख बीए थर्ड ईयर के सिलेबस में दिया गया है, उसके पीछे कई कारण हैं। पहला कारण ये कि अलेक्जेंडर कनिंघम ने जब इस पिलर को 1870 सेवेंटी सेवन में के लगभग जब खोज करके निकाला तो इसकी ऐतिहासिकता उतने पुष्ट प्रमाणों के आधार पर स्थापित नहीं हो पा रही थी। ऐसा लगा कि ये एक नॉर्मल पिलर है जो आ, कई सारे पिलर्स जैसे होते हैं जो अशोक के समय में प्राप्त हो चुके थे, उनकी ही किसी श्रृंखला में है, थोड़ा सा अलग है। उसके पीछे कारण ये था कि ना तो ये पिलर पूरा निकल के आया था, ज़मीन में काफ़ी इसका हिस्सा दबा हुआ था, ना इसके आसपास कोई बड़े पैमाने पर एक्सकेवेशन हुआ था। सिर्फ सर्वेक्षण के आधार पर अलेक्जेंडर कनिंघम ने ये सुनिश्चित करने की कोशिश की कि एक स्तंभ जिसके शीर्ष पर उन्होंने कल्पना किया कि तालपत्र का अंकन है और कैपिटल तालपत्र का रखा गया होगा और ये पिलर कहीं ना कहीं अशोक के द्वारा स्थापित किए गए कई सारे पिलर्स की परंपरा का हिंदुस्तानी संस्करण रहा होगा। पर अच्छी बात यह हुई कि Besnagar के इस इलाके का एक से ज़्यादा बार सर्वेक्षण और उत्खनन कराया गया। तो 1909-10, फिर 1913 से लेकर 15 और फिर उन्नीस सौ तिरसठ से लेकर के पैंसठ के बीच में, तो कभी 30 साल कभी 50 साल के अंतर के बाद एक्सकेवेशंस करवाए गए और उन एक्सकेवेशंस के आधार पर एक ऐसे मंदिर के प्रमाण मिलने लगे जो शायद अपने मौलिक रूप में चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में एग्जिस्ट कर रहा था। बाढ़ या किसी और आ, किसी और कारण से जब उसका जब वो विनष्ट हुआ तब उसके पुराने आधार के ऊपर नए मंदिर को खड़ा किया गया। इसी तरह से जो पुराने पिलर था उस बेस के ऊपर नया बेस बना करके पिलर खड़ा किया गया। ये अभिलेख दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व में स्थापित किया गया है और यही समय रहा होगा जब पुराने मंदिर का भी जीर्णोद्धार करवा दिया गया होगा। इसी वजह से ये मंदिर दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व में अस्तित्व में आया होगा। अब हमें ये विचार करना है कि ऐसी कौन सी बातें हैं जो इसको महत्वपूर्ण बनाती हैं। अगर विष्णु का मंदिर है और हमें विष्णु या वैष्णव संप्रदाय से जुड़ा मंदिर है और लगभग तीसरी शताब्दी या दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व में नागरी, चित्तौड़ और Besnagar से इस संप्रदाय और मंदिर के अवशेष मिल रहे हैं, तो ऐसा लगता है कि वैष्णव संप्रदाय या वासुदेवकों का संप्रदाय प्रमुखता प्राप्त कर रहा था इतिहास के पन्नों में।
ये अभिलेख ऐसे किसी वासुदेव संप्रदाय के अस्तित्व का पहला अभिलेखिक प्रमाण प्रस्तुत करता है। किसी विदेशी के द्वारा इस संप्रदाय के प्रति आस्था दिखाने का भी ये पहला प्रमाण प्रस्तुत करता है और इन, इस दृष्टि से इसका महत्व बहुत बढ़ जाता है। जब तक अभिलेख प्रकाश में नहीं आए थे तब तक माना जाता था कि शायद वासुदेव कृष्ण और विष्णु और नारायण इन सब के, इन सबको मिला करके लगभग चौथी शताब्दी ईसा पूर्व से लेकर चौथी शताब्दी ईस्वी के बीच में एक संप्रदाय का विकास हुआ। लेकिन जब ये अभिलेख प्रकाश में आता है तो हमें पता चलता है उन चरणों का, जिन चरणों से हो करके ये संप्रदाय अपने वास्तविक रूप में निखर के चौथी शताब्दी ईस्वी यानी गुप्त काल में आता है। यहाँ देव देवस वासुदेवस कहा गया है, देवों के देवता यानी सर्वोच्च देवता, और वसुदेव के पुत्र वासुदेव। ये वसुदेव अंधक वृष्णि संघ के मुखिया हैं, उनका बेटा वासुदेव है, जिनके बड़े भाई संकर्षण थे। जो मंदिर कंपाउंड है जिसके करीब से ये अभिलेख प्राप्त हो रहा है, वो मंदिर कंपाउंड इशारा करता है संकर्षण पूजा का भी, प्रद्युम्न पूजा का भी और लक्ष्मी पूजा का भी। संकर्षण पूजा तालपत्र शीर्ष से प्रमाणित होती है, क्योंकि एक ऐसा कैपिटल मिला है, एक ऐसा शीर्ष मिला है जो स्तंभ पर कभी फिट किया गया होगा, वो स्तंभ अब नहीं मिलता, जो तालपत्र से अंकित है। तालपत्र यानी पाम लीव। एक दूसरा और ऐसा ही पिलर कैपिटल मिलता है जो मकराकृति से सज्जित है, एक मकर की आकृति मिलती है और वो प्रद्युम्न को डेडिकेट किया जा सकता है। एक और पिलर कैपिटल मिलता है जिस पर वट की आकृति है और माना जाता है कि वो वृक्ष लक्ष्मी का द्योतक है। अब देखिए, ये मंदिर कंपाउंड अकेला स्तंभ इसका Heliodorus वाला नहीं था, ऑल्दो कि हमें आज की डेट में यही एक स्तंभ मिलता है, लेकिन यहाँ शायद इनसे ज़्यादा स्तंभ रहे होंगे। सात आठ स्तंभों का एक एक रेला था, एक लाइन थी जो यहाँ पर खड़ी थी नॉर्थ टू साउथ, और इनमें ये पिलर्स जो हैं उनके ऊपर कैपिटल्स को लगा करके अंधक वृष्णि संघ में जो नेता थे या जो वीर थे उन सब की पूजा यहाँ पर की जाती रही होगी। तो ये मंदिर वासुदेवकों को डेडिकेट किया गया होगा और इसी का जिक्र यहाँ पर किया भी जा रहा है। आ, कुछ बड़ी इंटरेस्टिंग सी बात दिखाई देती है। Besnagar जो है वो विदिशा या आधुनिक भिलसा से आज जाना जाता है। Besnagar बिल्कुल at the centre of country हम मान सकते हैं। मध्य प्रदेश में मथुरा से और दक्षिण की तरफ हम जाएंगे या उज्जैन से पूरब की तरफ तो Besnagar इलाका पड़ता है। और मथुरा से उज्जैन जाने के रास्ते में एक और जगह पड़ती है जिसको हम तिकुला नाम से जानते हैं। अभी थोड़े दिनों पहले वहाँ से एक रॉक पेंटिंग भी प्राप्त हुई थी और तिकुला की रॉक पेंटिंग जो लगभग तीसरी शताब्दी ईस्वी की होनी चाहिए, उस रॉक पेंटिंग में इंटरेस्टिंगली हमें वसुदेव, वासुदेव, संकर्षण और शायद एकानंक्षा या लक्ष्मी की आकृति मिलती है। मतलब एक लेडी की भी आकृति है जिसने राजछत्र को होल्ड किया हुआ है। Now interesting बात क्या हो रही है कि मथुरा वो क्षेत्र है जहाँ अंधक वृष्णि संघ का एग्जिस्टेंस रहा। उसके दक्षिण की तरफ Besnagar में वासुदेवकों का एक मंदिर प्राप्त हो रहा है और उसी के थोड़ा और नॉर्थ की तरफ, यानी Besnagar से थोड़ा नॉर्थ की तरफ तिकुला नाम, जो मध्य प्रदेश में जगह है तिकुला, वहाँ से हमें रॉक पेंटिंग में वासुदेव परिवार का भी का, का एक और अर्ली, अर्लियर एग्जाम्पल मिल रहा है। ये क्या शो कर रहा है? तीसरी दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व में एक ख्यात परंपरा का, एक प्रचलित परंपरा के बारे में एविडेंस दे रहा है। और ये परंपरा वसुदेव, वासुदेवक या वासुदेव के पूजकों, वासुदेव के प्रति भक्ति रखने वाले लोगों की है, उनके द्वारा ये प्रचलित परंपरा रही है। अब जो दूसरा शब्द यहाँ हमको लेना है जिसको हमने बॉक्स में नहीं किया है वो है वासुदेव, वासुदेव, वासुदेवस के बगल वाला शब्द है गरुड़ ध्वजे। ज पर देखिए मात्रा कहाँ लगाई गई है और ज को कैसे लूप वाला बनाया गया ना। गरुड़ ध्वजे, गरुड़ ध्वज का मतलब है गरुड़ एक पिलर के ऊपर रखा गया है। Heliodorus ने ये पिलर बनवाया, इस पिलर के शीर्ष पर उसने कैपिटल में एक गरुड़ की आकृति बनाई। हम सब जानते हैं गरुड़ सूर्य के पुत्र हैं, गरुड़ विष्णु का वाहन है। तो अब देखिए एक से ज़्यादा परंपराएं आपस में मिल रही हैं। महाभारत में भी इसका जिक्र मिलता है। तो इसका मतलब ये हो रहा है कि वासुदेवकों के साथ कृष्ण और कृष्ण के साथ, अ, उनके वाहन के रूप में गरुड़, ये सब धीरे-धीरे करके एक दूसरे के साथ मिल रहे हैं। जैसे अगर आप चाय बनाते हैं तो पहले उसमें चीनी पानी में खौलाते हैं, उसके बाद दूध डालते हैं, उसके बाद पत्ती डालते हैं, रंग आता है और लास्ट में चाय पूरी बन करके तैयार होती है। इसी तरह से कई सारे तत्वों ने एक दूसरे के साथ मिल करके वैष्णव संप्रदाय को जन्म दिया था, जिसमें सबसे पहला तत्व वासुदेवकों का था, दूसरा तत्व कृष्ण का मिल गया, तीसरा तत्व नारायण का मिल गया और चौथे विष्णु हो गए और अंततोगत्वा विष्णु ही सर्वे सर्वा बन गए। ये अभिलेख हमें पहले और दूसरे स्टेज के बीच में कहीं फिक्स कर रहा है। इस गरुड़ ध्वज को कैसे इमेजिन करेंगे, ये कैसे रहा होगा? ये शायद कुछ ऐसे रहा होगा। सॉरी, ये जो गरुड़ ध्वज है एक स्तंभ के ऊपर बना हुआ दिखाया गया है। अब आप ये देखिए, ये स्तंभ मथुरा के पास से कहीं प्राप्त हुआ है, नहीं ये भरहुत से प्राप्त हुआ है। और इसमें इस स्तंभ को एक, ये एक मोबाइल पिलर है, एक ले करके जा रहे हैं योद्धा इस पिलर को। और पिलर के कैपिटल के रूप में हमें एक आधी पक्षी और आधी मानव की आकृति मिल रही है। ये गरुड़ हैं और इन्होंने सर्प को होल्ड किया हुआ है। गरुड़ सर्प का शत्रु है और ऐसा लगता है कि इसी रूप में इसको यहाँ बनाया गया है। इस पिलर के दानदाता के रूप में एक ऐसे व्यक्ति का जिक्र किया, किया गया है। यहाँ अभिलेख नहीं दिख रहा है, पर यह अभिलेख यहाँ प्राप्त हुआ है भरहुत से, जहाँ पर लिखा है कि इस जो पैनल था भरहुत का, उसके दान देने वाले विदिशा के कोई निवासी थे, Besnagar का ही कोई व्यक्ति था जिसने इस दान को संपन्न किया था। हमारे मतलब की बात यह है कि Besnagar में उसने ज़रूर ऐसा पिलर देखा होगा और वही पिलर शायद Heliodorus का रहा होगा, क्योंकि ये डेट भरहुत पिलर की डेट शायद उसके बाद की है। जब हम आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशन के तौर पर देखना चाहते हैं तो ये पिलर हमें इस रूप में प्राप्त होता है। कई बार इस इस नीचे की जो एरिया को आप देख रहे हैं, ये एरिया कई बार फ्लड से प्रभावित हुई और प्लेटफॉर्म ऊंचा दर ऊंचा होता गया। तो एक्चुअल बेस देखो, नीचे सेकंड जो हॉरिजॉन्टल लाइन दिख रही है वो फाउंडेशन स्लैब है। उसके पहले का भी एक ओल्डर फाउंडेशन स्लैब रहा होगा जिसके ऊपर दूसरा फाउंडेशन स्लैब लगाया गया है और फिर ये पिलर खड़ा किया गया है। धीरे धीरे करके देखिए कितना ऊंचा हिस्सा हम प्लिंथ के रूप में यहाँ देख रहे हैं जो ज़मीन के भीतर चला गया है। जो हिस्सा ज़मीन के भीतर से बाहर की तरफ निकल भी रहा है वो हिस्सा अठपहला है। आठ उसके आयाम हैं, आठ पहल वाला है ये हिस्सा। और मज़ेदार बात यह है कि ये जो पूरा पिलर है ये बड़े ही सुंदर एक सिमेट्री के साथ डेवलप हुआ है। तो पहला हिस्सा आठ पहलों वाला है, उसके बाद जो आप ये ईस्ट और वेस्ट के बीच में देख रहे हैं ये हिस्सा जस्ट से तो ये हिस्सा आठ पहल वाला है, इसके बाद ये हिस्सा सोलह पहल वाला है और ये छोटू सा हिस्सा बत्तीस पहल का है, थर्टी टू, और उसके ऊपर ये पूरा सर्कुलर है। तो कितनी सिमेट्री में ये डेवलप किया गया कि पहले आठ पहल, फिर सोलह, फिर बत्तीस, थर्टी टू और फिर सर्कुलर। और आपका जो इंस्क्रिप्शन प्राप्त होता है वो इतने एरिया में प्राप्त होता है, यानी इस एरिया में ही कहीं अभिलेख को लिखवाया गया है। तो जिनका आर्कियोलॉजी में इंटरेस्ट है उनको ये पता होगा कि शायद ये पिलर पहले इस बेस से कहीं और नीचे रहा होगा, शायद यहाँ पे रहा होगा, तभी इस अभिलेख को इस जगह पे लिखवाया गया ताकि विजिबल ये रहे। और बाद में जैसे जैसे ऊंचा होता गया ये फाउंडेशन, वैसे वैसे अभिलेख ढक गया। शायद यही कारण था कि शुरुआत में कनिंघम को ये प्राप्त नहीं हो सका और अभिलेख के न मिलने की वजह से उन्होंने सोचा कि गरुड़ नहीं बल्कि एक तालपत्र अंकित कैपिटल यहाँ पर बैठा रहा होगा। ये देखो सबसे ऊपर टेनन लिखा हुआ है, यानी ये जो आ, पिलर है टेनन एंड सॉकेट मेथड से उसके ऊपर कैपिटल को बिठाया गया था। तो ये आर्कियोलॉजिकल इसका डिस्क्रिप्शन है। हमें उससे ज़्यादा इस बात पर ज़ोर देना है कि अभिलेख में क्या कहा जा रहा है, अभिलेख की क्या बातें हैं। तो now come to the second point, Heliodorus. Who is Heliodorus? Heliodorus एक यवन दूत है जो आया हुआ है तक्षशिला से। तक्षशिला और पूर्वी पंजाब का जो इलाका था उसी इलाके का शासक है ये अंतलिखित या एंटियाल्किडस। एंटियाल्किडस का टाइम शायद 130 अप्रॉक्सीमेटली 130 बीसी के आसपास रहा होगा और 130 बीसी के से लेकर के शायद 115 बीसी या 98 बीसी के बीच में कभी उसने शासन किया होगा। यहाँ से उसके सिक्के भी मिलते हैं और ये प्रमाणित होता है कि शायद ऐसा कुछ माहौल बना होगा जब विदेशी आक्रमण के ख़तरे को भांप करके उसने अपने सहयोगी निकटवर्ती जो राष्ट्र है उसके साथ मैत्री संबंध बनाने की इच्छा की होगी। शायद इसी वजह से काशीपुत्र भागभद्र के पास उसने अपने दूत को पठाया, अपने दूत को भेजा।
ये जो दूत है, इसने भागभद्र के लिए त्रातारस शब्द का इस्तेमाल किया है और त्रातारस शब्द का इस्तेमाल तब किया जाता है जब हम किसी के प्रति अपने, किसी के प्रति ऐसा भाव रखते हो कि वो सेवियर है, वो बचाने वाला है। काशीपुत्र भागभद्र ज़रूर कोई पॉलिटिकल, कोई डिप्लोमेटिक हेल्प करने की स्थिति में रहे होंगे, जिसकी वजह से ही Heliodorus उनको इस अभिलेख में त्रातारस कह रहा है ना। Who is Bhagbhadra? ऐसा माना जाता है कि भागभद्र एक शुंगकालीन, शुंग वंश के नवे शासक रहे होंगे। यद्यपि सभी विद्वान इस विषय में सहमत नहीं हैं, कुछ का ये भी मानना है कि उस समय तक शुंग वंश समाप्त हो चुका है, तो निश्चित तौर पर ये कोई लोकल रूलर रहा होगा। जो भी हो, हम ये मान सकते हैं कि काशीपुत्र भागभद्र जो शुंगों के शायद राजा थे, उन्होंने यहाँ पर शुंगकालीन नवे राजा थे, पुराणों से इसकी पुष्टि होती है, उनका यहाँ पर चौदहवें वर्ष का राज्य काल था। और अब हमें देखना है इसका जो आखिरी है वो है चतुर्दश। हाँ, चौदहवें की बात हम लोगों ने कर ली कि ये चतुर चतुर्दश राज्यवर्ष है, चौदहवां राज्यवर्ष है जिसमें वो ये दूत आया है। और ये देखो जो इस अभिलेख में ऊपर की तरफ डिज़ाइन बनी हुई है, वो डिज़ाइन आठवां जो आठ पहल वाला हिस्सा है उसके ऊपर बनाई गई थी और इसीलिए हम इसको सोच पाते हैं कि ये आ, बिल्कुल अभिलेख की शुरुआती जगह यही है। और ये हिस्सा इसलिए चुना गया क्योंकि ये पर्याप्त ऊंचाई पर था, ऐसी ऊंचाई पर जहाँ से ये दिखने और पढ़ने योग्य था। इस अभिलेख को विदिशा से जब प्राप्त किया गया तो उसके ऊपर ढेर सारा लाल रंग पुता हुआ था, सिंदूर वगैरह पोत करके उसकी पूजा की जाती थी और उसका तत्कालीन नाम हुआ करता था खाम बाबा। खाम बाबा यानी खम्बा बाबा। और आज भी अगर आप पूरे देश में भ्रमण करिए तो अशोक के कई सारे ऐसे अभिलेख हैं, कई सारे ऐसे स्तंभ हैं जिनके ऊपर कोई लेख नहीं है, जिनके ऊपर शीर्ष भी अब नहीं प्राप्त होता और ऐसे अभिलेखों को हम खम्बा बाबा या वीर बाबा ऐसे रूप में पूजते हैं। इसी कड़ी में ये जो पिलर था इसको खाम बाबा करके खूब सारा सिंदूर पोत करके पूजा जाता था। पुजारी लोग आसपास रहते थे, उनकी कुटिया थी और उनका मकान था और इसीलिए शुरुआत में जब एक्सकेवेशन हुआ, होने लगा तो उन्होंने बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्ट किया क्योंकि उनको प्रोफेशनल लॉस हो रहा था। फिर जब ये प्राप्त हो गया तो हमें इस पूरे एरिया का महत्व पता चला कि धार्मिक दृष्टि से इस पिलर को और इस मंदिर को ऐसी जगह स्थापित किया गया जो प्राचीन व्यापारिक चौराहे पर स्थित था। विदिशा का जो की जो लोकेशन है वो नॉर्थ टू साउथ और ईस्ट टू वेस्ट जाने वाले एक व्यापारिक चौरस्ते के मध्य में पड़ती है और ये शायद बहुत ज़्यादा विज़िट किया जाता रहा होगा तीर्थयात्रियों के द्वारा, व्यापारियों के द्वारा, जिसके माध्यम से अच्छी खासी इनकम होती रही होगी और लोगों के बीच में वासुदेव पूजकों ने ये उपयुक्त स्थान इस बात को लक्ष्य करके चुना होगा कि उन, उस, इससे उनके संप्रदाय को लाभ पहुंचेगा। तो जब आप इस अभिलेख के विषय में वर्णित करेंगे तो ध्यान रखिएगा कि जिन पॉइंट्स को, जिन बातों को यहाँ ब्रैकेट किया गया है, हाईलाइट किया गया है, उनको वन बाय वन डिस्कस करें। ऐसा नहीं है कि जिनको ब्रैकेट नहीं किया गया है, जिनको बॉक्स नहीं, बॉक्स के अंदर नहीं रखा गया है, आप उस बात को हाईलाइट नहीं करेंगे। आपको हर शब्द की व्याख्या करनी होगी, लेकिन इन शब्दों के ऊपर आपको ज़्यादा फोकस करके अपनी बात को रखना होगा। Okay, thank you.